A very good morning to all of you. I am Dr Ranjeeta and you all are welcome to StudyIQ. आज के इस लेक्चर में हम लोग science को रिवाइज कर रहे हैं थ्रू एमसीक्यूज। सो ये इस लेक्चर का सेट नंबर 38 है। So let's start. अगर आपका कोई स्पेसिफिक सवाल है तो आप मुझे इस ईमेल एड्रेस पर मेल कर सकते हैं। ये मेरा इंस्टाग्राम लिंक है, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं फॉर क्विक रिप्लाईज। और ये मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको दिया गया है। इस टेलीग्राम चैनल पर आपको मेरे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ मिल जाएंगे जिनको आप रिविजन पर्पज़ के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप मेरे बाकी के सीरीज़ देखना चाहते हैं जैसे कि science NCERT सीरीज़ या हिस्ट्री NCERT सीरीज़, तो उन सब के लिंक भी आपको इसी टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। So let's start. इस सेट का पहला सवाल जो है आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है। इस सवाल में आपसे पूछा जा रहा है which bacteria is responsible for nitrogen fixation and associated with the roots of legumes. तो ये आपसे NCERT का सवाल है जो आपसे पूछा जा रहा है। इस सवाल में आपसे पूछा गया है कि नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए कौन सा बैक्टीरिया इन्वॉल्व है जो कि रहता है एसोसिएटेड कहाँ पर, with the roots of legume legumes. तो अब इसमें दो तीन चीज़ें पूछी गई हैं। लेग्यूम्स जो हैं, लेग्यूम्स कुछ इस तरीके के प्लांट्स होते हैं जिनके रूट्स में जो है कुछ स्पेशल तरीके के बैक्टीरिया रहते हैं जो क्या काम करते हैं, वो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। तो जब मैंने आपको लेग्यूम्स, जब मैं आपको नाइट्रोजन फिक्सेशन का टॉपिक पढ़ा रही थी और जब मैंने आपको रूट्स वाला टॉपिक भी पढ़ाया था, तो मैंने इन दोनों ही टॉपिक्स में आपको बताया था कि what are leguminous plants. तो लेग्यूमिनस प्लांट्स वो होते हैं, मैंने आपको एक बहुत ही ईजी एग्जाम्पल देके बताया था। लेग्यूमिनस प्लांट्स वो होते हैं, बहुत ही कॉमन सा आपको समझने के लिए है, जिसके अंदर वो बीन्स लगते हैं, फलियां जिसको कहते हैं हिंदी में, जो बीन्स लगते हैं और बीन्स के अंदर से आपको सीड्स मिलेंगे, तो वो होते हैं लेग्यूमिनस प्लांट्स। जैसे सबसे कॉमन एग्जाम्पल आप देखेंगे मटर। मटर जो है उसके अंदर आपको एक मटर की फली जैसा मिलेगा, उसको आप खोलेंगे तो आपको उसके मटर के सीड्स मिलेंगे जो कि आप पल्सेस के फॉर्म में खाते हैं। तो लेग्यूमिनस प्लांट्स वो हैं जो कि हमको खाने के लिए क्या देते हैं, पल्स अगर हम बोलते हैं, जो दालें भी होती हैं, जो दालें जितनी भी होती हैं वो भी बीन्स में लगती है, तो उनको आप खोलेंगे बीन्स को और उसके अंदर से आपको बीज निकलेंगे जो कि आपको खाने के काम आते हैं। तो वो जो प्लांट्स हैं वो लेग्यूमिनस प्लांट्स हैं। सबसे पहली बात तो आपको ये समझना पड़ेगा। अब क्या पूछा जा रहा है, अब हमें उस बैक्टीरिया का नाम पूछा जा रहा है जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन में काम करता है और ये रहता कहाँ पर है, रूट्स में रहता है लेग्यूम्स प्लांट्स की, तो उसके बारे में पूछा जा रहा है। तो अगर आप बैक्टीरिया की बात करते हैं तो क्लॉस्ट्रीडियम भी एक तरीके का बैक्टीरिया है, ठीक है। तो अब इसमें पूछा जा रहा है क्लॉस्ट्रीडियम है या साल्मोनेला है या अमीबा है या राइजोबियम है, तो ये आपसे पूछा जा रहा है। तो क्योंकि आपने रटा हुआ होगा इसलिए आपने इसका जवाब झट से बता दोगे, आप इसका जवाब डी है। बट मैं आपको कुछ और समझाने की कोशिश कर रही हूँ, मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रही हूँ अगर ये क्वेश्चन ट्विस्ट होके आता है या फिर आपको इस तरीके से क्वेश्चन आता है जिसमें चार स्टेटमेंट आपको मिलते हैं about the nitrogen fixation bacteria only, तब आपको इसको समझने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। तो आपको लेग्यूम्स भी पता होना चाहिए, आपको पल्सेस भी पता होना चाहिए, आपको नाइट्रोजन फिक्सेशन प्रोसेस भी पता होना चाहिए और आपको बैक्टीरिया भी पता होना चाहिए। Then only you will be able to answer अगर वो कॉम्प्लेक्स तरीके से आ जाता है। ये जो है एक सिंपल तरीका था। तो राइजोबियम जो है ये इसका सही जवाब है। तो राइजोबियम क्या होता है? राइजोबियम उस फैमिली का बैक्टीरिया है जिसका जीनस क्या है? Gram negative. अब ग्राम नेगेटिव क्या है? ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव स्टेनिंग का करेक्टर है। जब भी हमें किसी बैक्टीरिया को देखना होता है माइक्रोस्कोप में, तो बैक्टीरिया जो होते हैं माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसको हम कहते हैं। जब भी हमें किसी बैक्टीरिया को देखना होता है तो हम उसे कैसे देखते हैं? हम उसको स्टेन करते हैं, हम उसके ऊपर एक डाई डालते हैं जिससे कि या तो वो पॉजिटिवली स्टेन हो जाता है तो नेगेटिवली स्टेन हो जाता है। पॉजिटिवली नेगेटिवली स्टेन का मतलब क्या होता है? उसकी सेल वॉल में कुछ इस तरीके का केमिकल कॉम्पोजिशन होता है कि अगर वो एक तरीके का केमिकल एब्जॉर्ब कर लेती है तो नहीं करती है। ओके, थोड़ी वो डिटेल है, तो उसको हम स्टेनिंग कहते हैं, ग्राम स्टेनिंग। तो उससे हम जो है वो बैक्टीरिया को देख पाते हैं। तो ये किस तरीके का बैक्टीरिया है? ये ग्राम नेगेटिव टाइप का बैक्टीरिया है जो कि हमको कहाँ पे मिलता है? लेग्यूमिनस प्लांट्स के रूट में मिलता है, जो कि क्या काम कर रहा है? नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम कर रहा है। तो ये क्या है? <clears throat> Rhizobium है। अगर हम बात करते हैं बाकी के बैक्टीरियाज कौन कौन से थे, साल्मोनेला, अमीबा। अमीबा तो बैक्टीरिया ही नहीं होता, अमीबा सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो अलग अलग तरीके से वो काम करते हैं। अगला सवाल जो है वो है आपकी स्क्रीन पर, आपको उससे में पूछा जा रहा है which one of the following can be used to confirm whether drinking water contains gamma emitting isotope और नॉट। अब ये PCS में पूछा गया सवाल है। ये पूछ क्या रहा है पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा। ये आपसे पूछने की कोशिश कर रहा है कि इन चारों में से कौन सा ऐसा केमिकल है या कौन सा ऐसा सब्सटेंस है, microscope, lead plates, scintillation counter या स्पेक्ट्रो, स्पेक्ट्रोफोटोमीटर, मतलब कौन सा ऐसा इसमें से इंस्ट्रूमेंट है जो कि ये पता लगाता है कि जो पानी है उसके अंदर गामा एमिटिंग जो है आइसोटोप मौजूद है या नहीं, मतलब कि वो कंटेमिनेटेड पानी है या नहीं, कोई उसके अंदर ऐसा केमिकल तो नहीं है जो कि गामा जो रेज हैं वो एमिट कर रहा है। अगर गामा रेज एमिट कर रहा है तो वो पानी जो है कंटेमिनेट हो चुका है। तो उस पानी को टेस्ट करने के लिए इसमें से कौन सा जो है इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है वो आपसे सवाल में ये पूछा जा रहा है। तो आप देखिए, जब हम वाटर पॉल्यूशन या पॉल्यूशन वाला चैप्टर पढ़ रहे थे तो पॉल्यूशन हम तरह तरह से देखते हैं। पॉल्यूशन कितने तरीके का हो सकता है, पार्टिकुलेट मैटर हो सकता है, इस तरीके का मैटर भी हो सकता है, रेडिएशन जिसके अंदर हजार्ड होगा, तो रेडिएशन हजार्ड वाला वो होगा कि इस तरीके के केमिकल पानी में या खाने की चीज़ों में मिल गए हैं जो कि हमको रेडियो एक्टिव जो मटीरियल है उसको एमिट कर रहे हैं। तो अगर रेडियो एक्टिव मटीरियल एमिट करने वाले सब्सटेंस अगर हमारे खाने में मिल गए हैं तो that could be very very dangerous. तो यही पूछा जा रहा है वो कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, क्या माइक्रोस्कोप की मदद से हम पता लगाते हैं, क्या हम लेड प्लेट की मदद से पता लगाते हैं, क्या हम स्किंटेलियम काउंटर का यूज़ करते हैं या हम स्पेक्ट्रोफोटोमीटर का यूज़ करते हैं। तो ये बताइए इन चारों में से किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है ये पता लगाने के लिए। तो अगर <clears throat> अगर उस इंस्ट्रूमेंट का नाम जानते भी नहीं है तो भी आप इसको एलिमिनेशन मेथड से पता लगा सकते हैं। अब माइक्रोस्कोप के अंदर रेडिएशन तो नहीं दिखाई देंगे, तो माइक्रोस्कोप तो बिल्कुल रूल आउट कर देंगे। माइक्रोस्कोप मतलब छोटी चीज़ों को बड़ा करके दिखाता है। गामा रेज आ रही है नहीं आ रही है, इसमें हमें माइक्रोस्कोप में तो नहीं पता चलेगा, वो हटेगा। स्पेक्ट्रोफोटोमीटर, आप इसको पढ़िए, देखिए स्पेक्ट्रोफोटोमीटर, समथिंग फोटो मतलब लाइट से रिलेटेड है समथिंग, तो ये भी नहीं होगा, स्पेक्ट्रोफोटोमीटर भी नहीं। अब दो चीज़ें बची, लेड प्लेट से या तो हम पता लगाते होंगे या तो स्किंटिलेशन काउंटर से पता लगाते हैं। तो इसका सही जवाब है स्किन, स्किंटिलेशन काउंटर। तो स्किंटिलेशन काउंटर क्या करता है? स्किंटिलेशन काउंटर जो है वो एक तरीके का इंस्ट्रूमेंट है जिसी, जिससे कि हम आयनाइजिंग रेडिएशन जो है उनका पता लगाते हैं, वो किसी भी चीज़ के अंदर प्रेजेंट तो नहीं है। तो it can be use to detect gamma rays emitted from the isotope present in drinking water. Drinking water के कंटामिनेशन भी चेक करते हैं। इस तरीके का कुछ इंस्ट्रूमेंट सा दिखाई देता है, ऐसे एक बना होता है स्किंटिलेशन काउंटर, इसमें से जो है वो पास कराया जाएगा उस सैंपल को और डिटेक्ट कर लिया जाएगा कहीं उसके अंदर कोई कंटामिनेशन तो नहीं है। अगर हम माइक्रोस्कोप की बात करते हैं, माइक्रोस्कोप में हम टाइनी ऑर्गेनिजम्स को देखने की कोशिश करते हैं, तो माइक्रोस्कोप तो नहीं था आंसर। लेड प्लेट जो होती है it is also not applicable because it is used in many radiation shielding. तो रेड लेड जो प्लेट है उसको हम शील्डिंग के लिए यूज़ करते हैं। लेड प्लेट का यूज़ कहाँ पे होता है? जब आप एक्सरे करवाने जाते हैं तो आपने देखा होगा आपको सामने खड़ा करने के बाद जो एक्सरे करने वाला पर्सन है वो पीछे चला जाता है, एक ऐसे एक, अ, अ, एक लकड़ी का जैसे आपको दिखाई देगा, एक पार्टीशन सा दिखाई देगा, उसके पीछे चला जाता है। तो वो जो पार्टीशन है वो लेड की एक इतनी मोटी प्लेट होती है, उसके पीछे वो चला जाता है, ताकि वो इसलिए बनाई जाती है ताकि एक्सरेज का जो हार्मफुल इफेक्ट है, अगर आप कभी-कभी एक्सरे कराते हैं तब तो वो आपके लिए थेराप्यूटिक यूज़ के लिए होता है, बट अगर आप रोज़-रोज़ एक्सपोज हो जाएं एक्सरे से तो आपको वो कैंसर तक कॉज कर सकता है। इसीलिए जो एक्सरे के टेक्नीशियंस हैं या जो डॉक्टर्स हैं जो एक्सरे को रीड करते हैं या जो उस चेम्बर के आसपास रहते हैं, वो सब अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए जो लेड की शील्ड्स होती हैं उसको यूज़ करते हैं। स्पेशल जैसे, अ, सूट्स आते हैं ना, जैसे कि आजकल आप देख रहे हैं कोरोना के केस में पीपीई किट, तो जैसा पीपीई किट आपको एकदम पतली सी कपड़े की बनी होती है, इसी तरीके से अलग-अलग केमिकल्स के अलग-अलग मटेरियल के सूट्स भी बने होते हैं। जो लोग एक्सरे में ज़्यादा एक्सपोज होते हैं वो, वो तरी-, उसको सूट को पहन के फिर जाते हैं, या फिर जिसको, अ, कोई ऐसी जगह पे जाना है न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर, तो वो, वो, वो वाले कपड़े पहन के फिर लोग वो अंदर जाते हैं, राइट। एडिशनल इन्फॉर्मेशन था। तो इसका जवाब जो है लेड भी नहीं होगा, लेड प्लेट। स्पेक्ट्रोफोटोमीटर जो होता है ये, ये मेजर करता है amount of photo absorbs after it passes through a sample solution. Okay, अगला सवाल जो है आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है पॉलीसाइथी पॉलीसाइथीमिया। पॉलीसाइथीमिया एक डिजीज का नाम लिखा हुआ है, वो किससे रिलेटेड है, विच ऑफ द फॉलोइंग, किस चीज से इससे रिलेटेड है? ब्लड प्लेटलेट से रिलेटेड है, डब्ल्यूबीसी से रिलेटेड है, आरबीसी से रिलेटेड है या किसी से भी रिलेटेड नहीं है। तो जब हम NCERT पढ़ रहे थे तो हमने कुछ कुछ कॉमन डिजीजेस के बारे में बात किया था, ब्लड से related, RBC, platelets, white blood cell, इनके बारे में हमने बात किया था, डेफिशिएंसी डिजीजेस के बारे में बात किया था। तो पॉलीसाइथीमिया जो होता है, पॉलीसाइथीमिया एक इस तरीके की कंडीशन है जिसमें आरबीसीज जो होती हैं वो उसको अफेक्ट करती है। तो इसका सही जवाब आरबीसी है। तो इसमें होता क्या है, जिसके अंदर इंक्रीज हो जाता है पॉलीसाइथीमिया, मतलब अबेंडेंस में आरबीसीज का प्रोडक्शन हो गया। It is pertains to increase in the amount of red blood cells in the body which thickens the blood and increases the risk of various health problem. हो क्या जाता है ये, मतलब हमारी आरबीसीज का नंबर एक्सेप्शनली बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाता है। अब एक्सेप्शनल नंबर में हमारी आरबीसीज जितनी ज़रूरत नहीं है उससे ज़्यादा अगर हमारी आरबीसीज ब्लड में बढ़ेगी तो वो उस अपना हार्मफुल इफेक्ट डालना शुरू कर देंगी। तो ये इतना ज़्यादा बढ़ जाता है आरबीसीज का नंबर इसके अंदर कि वो हमें हेल्थ प्रॉब्लम्स कॉज करना शुरू कर देता है। तो this is the condition called polycythaemia. Next सवाल जो है आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है, ये UPSC में पूछा गया सवाल है। इसमें आपसे पूछा जा रहा है which one of the following element is essential for construction of nuclear reactor. Nuclear reactor को बनाने के लिए इसमें से कौन से केमिकल की जरूरत हमको पड़ती है? तो कौन कौन से केमिकल इसके अंदर दिए गए हैं? Cobalt, nickel, zirco, zirconium and tungsten. अच्छा, अब आप ये देखिए कि भाई जो न्यूक्लियर रिएक्टर होता है उसके अंदर जो है किस तरीके का केमिकल्स को यूज़ किया जाता है। देखो, हमने पिछले वाले सेट में भी पढ़ा था जिसमें हमने हैवी वाटर की बात की थी जो कि मॉडरेटर की तरह काम कर रहा था। कूलेंट जो होता है वो कूलेंट की तरह काम करता है। मॉडरेटर क्या काम कर रहा था? हैवी वाटर जो था न्यूट्रॉन्स को, स्पीड को स्लो कर रहा था। फिर हमने पिछले सेट में ही बात किया था कैडमियम रॉड्स की। तो कैडमियम रॉड्स क्या कर रही थी? रिएक्शन को इनिशिएट करती थी या कम कर देती थी। तो इसमें से और बताइए, क्योंकि न्यूक्लियर एडवांस टेक्नोलॉजी है तो एडवांस टेक्नोलॉजी के बारे में भी हमको पढ़ना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उसमें क्या यूज़ होता है? कोबाल्ट यूज़ होता है, निकिल यूज़ होता है, जिरकोनियम यूज़ होता है, या टंगस्टन यूज़ होता है। देखिए टंगस्टन कहाँ पे यूज़ होता है? टंगस्टन जो बल्ब का फिलामेंट बनता है उसके अंदर भी यूज़ होता है, तो ये भी हो सकता है, बट एडिशनली मैं आपको बता रही हूँ कोबाल्ट, निकिल, निकिल का अलॉय बनता है, कोबाल्ट निकिल दोनों को मिला के अलॉय बनता है, ये भी हो सकता है। जिरकोनियम क्या होता है? जिरकोनियम जो है एक स्पेशल काइंड का मेटल है, तो इसका सही जवाब है जिरकोनियम। तो वो क्या करता है अब हम देख लेते हैं। तो जो जिरकोनियम है ये क्या करता है? स्लो डाउन करता है फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन्स को इन अ न्यूक्लियर रिएक्टर। जैसे मॉडरेटर का काम होता है हैवी वाटर, हैवी वाटर का काम था ड्यूटीरियम का न्यूट्रॉन्स का स्पीड को स्लो डाउन करने का, सेम वैसा वैसा सा ही काम करता है जिरकोनियम भी। तो जिरकोनियम क्या है? एक लीडिंग मटेरियल है फॉर न्यूक्लियर फ्यूल असेंबलीज, जो कि यूज किया जाता है कहाँ पे? लाइट वाटर रिएक्टर में। दो तरीके के रिएक्टर्स हम पढ़ते हैं, एक लाइट वाटर रिएक्टर और एक हैवी वाटर रिएक्टर। तो हैवी वाटर जो रिएक्टर्स होते हैं उसके अंदर तो हैवी वाटर जो होता है वो किसकी तरह यूज हो जाएगा, मॉडरेटर की तरह। लेकिन जो लाइट वाटर रिएक्टर है उसके अंदर क्या होगा, लाइट वाटर रिएक्टर के अंदर जिरकोनियम यूज होगा इंस्टेड ऑफ, अ, ड्यूटेरियम वाला जो वाटर है एच टू ओ, उसकी जगह पर जिरकोनियम का यूज किया जाएगा न्यूट्रॉन्स के स्पीड को कम करने के लिए। क्यों है ऐसा है? Because it is transparent to neutrons, it has good temperature performance and it is withstand corrosion. तो कोरोजन को भी विदस्टैंड कर लेता है, तो इसका यूज़ किया जाता है। अगला सवाल जो है आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है ब्लड डायलाइजर के बारे में। तो blood dialyser as well as artificial kidney दोनों के बारे में पूछा जा रहा है, ब्लड डायलाइजर के बारे में भी, आर्टिफिशियल किडनी के बारे में भी, जिसको हम यूज़ करते हैं that relates to kidney disorder and works mainly on the principle of, कौन से प्रिंसिपल पे दोनों काम करते हैं, ब्लड डायलाइजर या आर्टिफिशियल किडनी। जो डायलिसिस का प्रोसेस होता है, इसको हमने डिस्कस भी किया है जब हम NCERT पढ़ रहे थे, तो वो किस प्रिंसिपल पर काम करता है। देखिए हमारी किडनीज, इस सवाल का जवाब आसान है बहुत, प्लाज्मोलाइसिस पे करता है और ऑस्मोसिस पे, इनहिबिशन पे, इम्बाइबिशन पे, सॉरी, डिफ्यूजन एंड ऑस्मोसिस पे या नन ऑफ द अबव। तो जब हम NCERT में पढ़ रहे थे किडनी का स्ट्रक्चर जब हम बेसिकली पढ़ रहे थे, तो हमने बात किया था किडनी के स्ट्रक्चर में कि किडनी क्या काम कर रही है, किडनी फिल्ट्रेशन का काम कर रही है। तो किडनी का हमने पीसीटी, डीसीटी एंड, uh, जो किडनी के हमने स्ट्रक्चर में मेडुला, पॉन्स, ये मेडुला जो पढ़ा था, ये सारे का सारा हमने क्या करा था, उसमें हमने बात किया था कि किडनीज का फंक्शन मेजर क्या होता है, फिल्ट्रेशन का फंक्शन होता है। तो किडनी में से जो ब्लड पास ऑन करता है उसमें से वो कुछ चीज़ें सिलेक्टिवली एब्जॉर्ब कर लेती है किडनी के ट्यूब्यूल्स, कुछ चीज़ें जो थी वापस से रिलीज कर देती है। तो कौन सा प्रोसेस उसमें काम कर रहा था, तो आइए, जब हम पढ़ रहे थे तब मैंने आपको बताया था diffusion and osmosis is the process, ठीक है, सी डिफ्यूजन एंड ऑस्मोसिस। तो प्रोसीजर जब एक, where in a type of dialysis machine as well as special filters which is called dialyzer जो होते हैं cleans the blood is known as hemodialysis। तो ये जो ये प्रोसेस होता है उसे हीमोडायलिसिस कहते हैं। इसमें दोनों चीज़ें होती हैं, डिफ्यूजन भी होता है और ऑस्मोसिस भी होता है। डिफ्यूजन जो किस तरीके से होता है, डिफ्यूजन जो होगा अलोंग द ग्रेडियंट होता है, और ऑस्मोसिस जो है इट इज़, uh, मैंने आपको जब डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस का एक, uh, डिटेल चार्ट भी दिया था, दोनों में क्या डिफरेंस होता है आप पढ़ सकते हैं। तो ये तो अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होता है और इसके अंदर जो ऑस्मोसिस है उसके अंदर सॉल्यूट का मूवमेंट भी हो सकता है, ठीक है। तो ये उसके प्रिंसिपल पे काम करते हैं। अगला सवाल जो है आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है, उसमें आपसे पूछा जा रहा है what is the percentage of glucose in urine content of a normal and healthy person. जो एक बिल्कुल परफेक्ट पर्सन है, उसकी किडनी बढ़िया से काम कर रही है बिल्कुल अच्छे से, तो जो उसका यूरिन होगा उसके अंदर ग्लूकोज का परसेंटेज कितना होना चाहिए, लेस देन 1% होना चाहिए, 1.5% होना चाहिए, 2% होना चाहिए या 0% होना चाहिए। बहुत अच्छा सवाल, वेरी गुड क्वेश्चन। और हमने डिस्कस भी किया था इसको अपने किडनी वाले फंक्शन की बात जब हम कर रहे थे उसमें मैंने आपको बताया भी था। तो वेरी गुड क्वेश्चन। तो आपसे पूछा जा रहा है कि कितने अमाउंट तक ग्लूकोज जो है एक हेल्दी पर्सन के यूरिन में टॉलरेट कर सकते हैं हम कि भाई ये एक हेल्दी पर्सन है।
तो कितना परसेंटेज है वो ग्लूकोज का? तो इसका सही जवाब है ज़ीरो परसेंट। एक हेल्दी पर्सन जो है उसकी किडनी जो है ज़ीरो परसेंट फिल्टर करेंगी ग्लूकोज को, मतलब यूरिन के अंदर ग्लूकोज बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो percentage of glucose in urine of a healthy person is zero. बिल्कुल भी ग्लूकोज जो है पास ऑन नहीं होना चाहिए यूरिन के अंदर। अगर यूरिन के अंदर ग्लूकोज पास ऑन हो रहा है तो आप समझ जाइए वो पर्सन डायबिटिक है, उसकी किडनीज ठीक से काम नहीं कर रही है और वो ग्लूकोज को भी यूरिन के अंदर पास ऑन कर दे रही है, तो वो एक डिसफंक्शन है। इसीलिए जो डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं उनकी, अ, जो ब्लड है उसके अंदर एक्सेस ऑफ ग्लूकोज आना शुरू हो जाता है, तो उस एक्सेस ऑफ ग्लूकोज से हमारी किडनीज के ऊपर बहुत ख़राब इफेक्ट पड़ता है, जिसको डायबिटिक नेफ्रोपैथी कहा जाता है। तो डायबिटिक नेफ्रोपैथी वो कंडीशन होती है जो डायबिटिक पेशेंट्स के केस में उनकी किडनी को फेल कर देती है, और ये एकदम से नहीं होती है, ये लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, मतलब चार पाँच साल लगते हैं। अगर चार पाँच साल तक लगातार डायबिटीज़ का जो डायबिटीज़ का जो लेवल है, जो ग्लूकोज का जो लेवल है अगर ब्लड में बढ़ा रहता है हमेशा, तो किडनी जो है जितना ज़्यादा बढ़ा रहेगा ब्लड का ग्लूकोज का लेवल ब्लड में, उतनी जल्दी हमारी किडनी ख़राब हो जाती है। तो इस कंडीशन को बोला जाता है डायबिटिक नेफ्रोपैथी। तो एक्चुअल में जो नॉर्मल हेल्दी पर्सन की जो किडनीज होती हैं उसके अंदर ज़ीरो परसेंट ग्लूकोज का अमाउंट होना चाहिए ब्लड, अ, यूरिन में। अगला सवाल आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है जिसमें पूछा गया है फोरानम, फोरामन मैग्नम के बारे में। तो फोरामन मैग्नम जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है? अब मैंने आपको जो अपना फर्स्ट सेट पढ़ाया था, सेट नंबर वन या टू की बात है, तो मैंने आपको उस सेट के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें बताई थी, और जो मैं आपको NCERT पढ़ा रही थी तो स्केलेटल सिस्टम जब हम पढ़ रहे थे तब भी मैंने आपको ये सब चीज़ों के बारे में बताया था। मैंने आपको मेजर मेजर बोन्स के बारे में भी बताया था और उनकी लोकेशन कहाँ कहाँ पर है बॉडी में, ये सब बताया था। तो इसमें पूछा जा रहा है फोरामन, मतलब एक फोरामन का मतलब होता है बेसिकली अ होल। तो हमारी, अ, जो हड्डियाँ हैं उसके बीच में एक फोरामन है, वो जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है? फोरामन मैग्नम। ये हमारे पेक्टोरल गर्डल में लोकेटेड है, ये हमारे क्रेनियम में लोकेटेड है, ये हमारे posterior region of the skull में लोकेटेड है, या नन ऑफ द अबव। तो अब आपको अगर याद है वो चैप्टर्स तो आप इसका जवाब दे सकते हैं, अगर नहीं याद है तो फोरामन मैग्नम अगेन बड़ा टेक्निकल वर्ड है, तो इसका जवाब सिर्फ वही दो लोग दे पाएंगे जो कि ये जानते हैं, जिनको ये याद है, जिन्होंने इस चैप्टर का डिटेल में पढ़ा था। तो फोरामन मैग्नम जो होता है हमारी स्कल में होता है, तो posterior region of skull is the right answer. तो पोस्टीरियर रीजन जो स्कल होगा यहाँ पे फोरामन मैग्नम होता है। On breaking down its anatomy it is an large oval opening in the occipital bone. अगर आपको याद है हमारी जो स्कल इस तरह से बनती थी, ये हमारी आई सॉकेट है, तो यहाँ पे हमारा फोरामन मैग्नम होता था। ठीक है, देखिए, एक चीज़ आप समझ लीजिए, जो कुछ भी हम पढ़ रहे हैं, जो भी हम अपने एमसीक्यू सेट में पढ़ रहे हैं, जो भी हमने NCERT में पढ़ा था, अगर आप किसी चीज़ को याद रखना चाहते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे आप लोग मे-, अ, मेल करते हो, आप मुझे मैसेजेस करते हो, आप मुझसे पूछते हो कि भाई हम किसी चीज़ को याद कैसे रखें, तो एक सिंपल सा फंडा है यार, याद रखना नहीं है आपको जान पूछ के, मतलब बहुत ज़्यादा एफर्ट मत डालो अपने दिमाग के ऊपर, आपको याद ही रखना है। सिर्फ और सिर्फ मैं इतना कहती हूँ कि आप थोड़ा सा रिवाइज कर लो। अगर आपको science की बात है, आप लोग जो State PCS दे रहे हो या दूसरे और, अ, एग्जाम्स दे रहे हो, कोई भी exam दे रहे हो, तो आपको डिवाइड करना पड़ेगा कि भाई आप हिस्ट्री कितना देर पढ़ना चाहते हैं, ज्योग्राफी कितना देर पढ़ना चाहते हैं, Current Affairs कितना देर पढ़ना चाहते हैं, ये आपको करना ही पड़ेगा। अगर आप ये सोचते हैं कि आप सब कुछ जो है 10 दिन सिर्फ हिस्ट्री पढ़ेंगे, उसके नेक्स्ट 10 डेज फिर आप पॉलिटी पढ़ेंगे, उसके नेक्स्ट 10 डेज, तो आपको क्या होगा ना, लास्ट टाइम जब, जब तक आपका exam आएगा ना, आपका 2-3 चीज़ें छूट जाएंगी। तो ये एक सही तरीका बिल्कुल नहीं है। आपको टाइम डिवाइड करना है, सबसे पहली चीज़ आपको डिवाइड करना पड़ेगा टाइम कि इतना देर जो है आपको science पढ़ना है, इतना देर आपको मैथ्स प्रैक्टिस करना है, इतना देर आपको, अ, पॉलिटी पढ़ना है, ज्योग्राफी पढ़ना है। उसको डिवाइड करने के बाद जो आपका फुल डे है उसमें अगर सारे के सब्जेक्ट एक साथ मत उठाओ, कोई भी 4 सब्जेक्ट उठा लो एक बार में। उन 4 सब्जेक्ट में जो कुछ भी आप पढ़ रहे हो ना, तो at the end of your week 5 दिन आपने पढ़ाई की है तो 6 डे आपको रिवाइज करना है, 7th डे आपको मेजर रिविजन करनी है फिर से, और आपको साथ में क्वेश्चंस भी सॉल्व करने हैं उससे रिलेटेड, तो आपके मेमोरी में परमानेंट चला जाएगा वो। तो आपको समझ, मतलब आप सोच भी नहीं सकते आपको कब वो सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। तो that time table has to be followed. वो डिसिप्लिन आपको ज़रूर लेके आना पड़ेगा अपने ज़िंदगी में, तभी आपको ये चीज़ें जो हैं आपको स्पेशल एफर्ट किए बिना याद रहेंगी हमेशा। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि वो science के स्टूडेंट नहीं है तो इसलिए उनको science नहीं आता। आपको एक चीज़ समझिए, चाहे आप science के स्टूडेंट नहीं है, मैंने मान लिया, आप ह्यूमैनिटीज़ के स्टूडेंट हो सकते हैं, आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो सकते हैं, किसी और डिसिप्लिन के स्टूडेंट हो सकते हैं, लेकिन आप याद करिए जब आप स्कूल में थे कि कोई तो ऐसा दिन था, मतलब 10th तक तो हम सब लोगों ने एक ही जैसी पढ़ाई की है, इलेवन ट्वेल्थ में हमने अपने अपने, अ, सब्जेक्ट में स्पेशलाइज करना शुरू किया कि जो बायो वाले स्टूडेंट थे बायो में चले गए, कॉमर्स वाले कॉमर्स में चले गए, लेकिन 10th तक तो आप सब लोग एक ही तरह से पढ़ रहे थे। तो अब जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ बेसिक चीज़ें, that is, that is from class 6। मैं क्लास 6 से स्टार्ट करती हूँ कोई भी सब्जेक्ट पढ़ाना। तो जब आप क्लास 6 से स्टार्ट करते हो तो वो वही लेवल है जो कि एक स्कूल स्टूडेंट का, के बच्चे के दिमाग का लेवल है। तो आप उससे समझने की कोशिश कर सकते हो। तो अपने दिमाग के अंदर प्री कंसीव्ड नोशन लेके मत चला करो कि आपको ये चीज़ आती है, आप इस सब डिसिप्लिन के, अ, मास्टर हैं, आप इस डिसिप्लिन के बारे में कैसे पढ़ पाएंगे। ऐसा कोई प्री कंसीव्ड नोशन लेके पढ़ाई मत किया करो। जो कुछ भी आपको पढ़ना है, अगर आप चाहे, अ, हिस्ट्री के ग्रेजुएट हो तो भी अगर आपको सामने न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी पढ़ना है तो आप पढ़ो उसको, क्योंकि क्लास 6 के बच्चे ने भी तो कभी ना कभी पढ़ा था ना उसके बारे में, तो आप अब पढ़ लो। सो अगर आप पढ़ लेंगे तो, अगर इनहिबिशंस हटा के पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा आसानी रहेगी। This is what I want to stay से।
अगला सवाल जो सवाल नंबर आठ है, ये UPSC ने पूछा था, अपने UPSC exam में पूछा गया सवाल है ये। इसमें पूछा जा रहा है most of the desert plant bloom during the day night time, रात में क्यों ब्लूम करते हैं? ये शायद रिपीट क्वेश्चन है, इसको हम अपने किसी ना किसी सेट में पहले भी ले चुके हैं। तो आप बताइए, Their blooming is controlled by low temperature. They are sensitive to the phases of moon. They, uh, the desert insects eat away flowers during daytime, and the insects or the desert insects are active during night time. अब अगर डेजर्ट की एनाटमी की आप, मतलब डेजर्ट की आप फिजियोलॉजी की बात करते हैं, ज्योग्राफी की बात करते हैं, तो आपको पता चलेगा डेजर्ट में क्या होता है, बारिश नहीं होती है, गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है, रेत है, वहाँ पे मॉइस्चर नहीं है, तो उसकी वजह से क्या होता है, जो जितने भी फ्लावर्स हैं वो रात को आएंगे, इंसेक्ट्स भी रात को आएंगे जब टेम्परेचर डाउन चला जाएगा। तो रात को टेम्परेचर डाउन चला जाएगा तो फूल भी रात को ही खिलते हैं, क्योंकि जब इंसेक्ट्स आएंगे तभी उनका पॉलिनेशन होगा ना। अगर दिन के टाइम पे फूल खिल गए, पहली बात तो सनलाइट की वजह से उनका सारा मॉइस्चर उड़ जाएगा, वो एक सेपरेट रीज़न है। बट फ्लावर्स को ब्लूम करने के लिए पॉलिनेशन की ज़रूरत पड़ती है, जो कि, जो कि इंसेक्ट्स आते हैं उसके एक फूल पे बैठते हैं, दूसरे फूल पे बैठते हैं, तो वो पॉलिनेशन करते हैं। तो वो पॉलिनेशन हो पाए इसीलिए फूल भी उसी टाइम पे खिलेंगे जिस टाइम पे इंसेक्ट्स बाहर आएंगे, और वो होगा नाइट का time in case of desert. तो ऐसा इसलिए होता है। तो इसका सही जवाब डी है। हाई टेम्परेचर की वजह से डे टाइम में क्या है, majority of the activities of the plants has to be suspended, तो इसलिए रात को फूल खिलते हैं। अगला सवाल जो है UPSC में पूछा गया सवाल है, फिर से UPSC इस तरीके के सवाल पूछती है, वो बहुत लंबे लंबे स्टेटमेंट दे देगी आपको, जो पेपर वन है उसी के अंदर। तो इतने लंबे स्टेटमेंट, अब ये देखिए पाँच छः लाइन का स्टेटमेंट है, इतने पाँच छः लाइन के स्टेटमेंट को पढ़ते पढ़ते आप कंफ्यूज हो जाएंगे। और स्टेटमेंट क्या होता है, बहुत आसान होता है, बहुत आसान, लेकिन वो इतना लंबा स्टेटमेंट होता है और उसमें इतने डिफिकल्ट वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं टेक्निकल, कि आपके ब्रेन को लगता है कि ये बहुत डिफिकल्ट है, वो समझने की कोशिश करना ही बंद कर देता है। उसको समझ नहीं आता, ये नहीं है जवाब, उसको समझ में आता है लेकिन वो समझने की कोशिश नहीं कर रहा क्योंकि कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स दिखाई दे रहे हैं। यही होता है, जितने भी कॉम्प्लिकेटेड स्टेटमेंट होंगे ना, hundred percent of the times, hundred percent of the times मैं कह रही हूँ, जितनी कॉम्प्लिकेटेड स्टेटमेंट आपको दिखाई देगी वो सवाल उतना ही आसान होता है। कॉम्प्लिकेटेड स्टेटमेंट वाले सवाल आसान होते हैं, हमेशा मुश्किल सवाल वो होते हैं जिनका स्टेटमेंट बहुत सीधा दिखता है आपको। जितना सीधा दिखेगा आपको स्टेटमेंट, वही कॉम्प्लिकेशन वाला सवाल होगा, राइट। ये समझ लो मेरी बात। तो अब इसको जरा पढ़िए स्टेटमेंट को। It begins as a single cell and grows into merciless disease that claims millions of lives after year after year. But scientists are steadily unlocking its mysteries, and the fight against it may now have reached a dramatic turning point. New discoveries promises better therapy, and hope is the War against the disease refer to in the above quotation is which. Cancer को रेफर किया जा रहा है, एड्स को रेफर किया जा रहा है, ट्यूबरक्लोसिस को रेफर किया जा रहा है या अल्जाइमर डिजीज को रेफर किया जा रहा है। तो देखिए फर्स्ट लाइन में इसका जवाब छुपा हुआ है। It begins as a single cell and grow into a merciless disease. Single cell से शुरुआत हुई और मर्सीलेस डिजीज की तरह वो फैल गया। तो किसकी बात हो रही है? सिंगल सेल से शुरुआत हो रही है और एकदम से डिजीज की तरह बढ़ता जा रहा है, तो वो होता है cancer. Uncontrolled growth of cells. Cancer का मतलब क्या होता है? कैंसर कोई डिजीज नहीं है, कैंसर का मतलब है uncontrolled division of the cell. Cell की डिवीजन हो रही है अनकंट्रोल्ड, जिसको हम कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे, उसको हम कैंसर कहते हैं। वो इतनी ज़्यादा नंबर ऑफ सेल्स बढ़ जाती हैं कि वो जो आसपास वाली सेल्स है उनको या तो प्रेस करना शुरू कर देती हैं या उनको इन्वेड करना शुरू कर देती हैं। दो तरीके के कैंसर है ना, बिनाइन एंड मेलिग्नेंट। तो बिनाइन सिर्फ प्रेस कर रही है उसको और इन्वेजन कर रही है मेलिग्नेंट सेल। तो मेलिग्नेंट सेल्स जो होती हैं वो इन्वेड करना शुरू कर देती हैं। तो ये कैंसर के बारे में स्टेटमेंट है। आप इसे पढ़ेंगे दो तीन बार तो आपको समझ में आ जाएगी। एड्स के बारे में नहीं है, ट्यूबरक्लोसिस के बारे में नहीं है, अल्जाइमर डिजीज जिसमें हम भूलना शुरू कर देते हैं, ये उसके बारे में। तो ये है कैंसर की बात। देखिए एक सेल थी, नॉर्मल सेल नहीं है सारा, कैंसरस सेल ये जो होती है इन्वेड करना भी शुरू कर देती है। Many cells that continue to grow and divide, variation in size and shape, nucleus that is larger than the dark, darker than the normal one, abnormal number of chromosomes, cluster of cells without a boundary. तो ये सारी चीज़ें जब हो जाती हैं तो वो कैंसर बन जाता है। तो कैंसर के बारे में स्टेटमेंट था। एक्सप्लेनेशन में आप पढ़ सकते हैं। एड्स क्या होता है? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम, जिसमें कि हमारी बॉडी की जो, अ, बी सेल्स और टी सेल्स हैं, जो लिम्फोसाइट्स हैं या जो इम्यूनिटी वाली सेल्स हैं, वो ख़राब हो जाती हैं। ट्यूबरक्लोसिस क्या है? बैक्टीरियल डिजीज़ है जिसमें हमारी लंग्स अफेक्ट हो जाती हैं और हमारे लिम्फ नोड्स अफेक्ट हो जाते हैं। धीरे धीरे वो बा-, बाकी के बॉडी पार्ट्स को भी अफेक्ट करता है। अल्जाइमर डिजीज़ जो है ये न्यूरोजनरेटिव डिजीज़ है, हमारी नर्व्स खराब होना शुरू हो जाती है जिसकी वजह से मेमोरी लॉस हो जाता है बहुत बुरा, राइट। आखिरी सवाल इस सेट का आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ये UPSC द्वारा पूछा गया सवाल है। इसमें पूछा गया है सीडी जो होती है, कॉम्पैक्ट डिस्क, जो पुराने ज़माने में हम यूज़ किया करते थे, आजकल तो आप लोग सीडी यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन, uh, when I was in my school, uh, मतलब आज से दस साल पहले की बात अगर आप याद कर लेते हैं तो सीडी उस टाइम पे यूज़ की जाती थी। तो सीडीज़ जो होती थी, uh, उसमें क्या होता था, दस से थोड़ा ज़्यादा साल पहले की है, तो सीडी जो होती थी कॉम्पैक्ट डिस्क है, use in audio and video system में हम यूज़ करते थे। तो वो उसके ऊपर अगर आप सूरज की रोशनी पड़ती है, सनलाइट, तो रेनबो की तरह कलर्स हमको दिखाई देते हैं, चमकती हुई दिखती है वो, अलग अलग रेनबो जैसे कलर दिखाई देते हैं। तो ये पूछ रहा है कि ये जो फिनोमिना है, ये जो रंग बिरंगे कलर्स दिखाई देते हैं, किसकी वजह से होता है? ये रिफ्लेक्शन एंड डिफ्रैक्शन की वजह से होता है, ये रिफ्लेक्शन एंड ट्रांसमिशन की वजह से होता है, ये डिफ्रैक्शन या ट्रांसमिशन की वजह से होता है, या ये रिफ्रैक्शन, डिफ्रैक्शन एंड ट्रांसमिशन तीनों की वजह से होता है। तो ये किस वजह से होता है? तो ऐसे जो सवाल होते हैं ना, ऐसे सवालों में ना पहले तो आपको ये पता होना चाहिए फिनोमिना क्या होता है, रिफ्लेक्शन क्या होता है, डिफ्रैक्शन क्या होता है और ट्रांसमिशन क्या होता है, ये आपको पहले तो पता होना चाहिए। NCERT का सवाल है, हम जानते हैं, हमने रिफ्लेक्शन के बारे में भी पढ़ा था, रिफ्रैक्शन के बारे में भी पढ़ा था। देखो रिफ्लेक्शन का मतलब होता है किसी सरफेस के ऊपर मेटल की जो कोई सरफेस होती है उसके ऊपर लाइट आई और उससे वापस चली गई, वो हो गया रिफ्लेक्शन। रिफ्रैक्शन क्या होता था, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रहे थे, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रही थी तो उसकी बीम जो है लाइट की चेंज हो जाती है। डिफ्रैक्शन क्या होता था, बीम है लाइट की, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाते वक्त वो स्प्लिट हो जाती थी वेरियस लाइट में। ट्रांसमिशन क्या होता था, ट्रांसमिट होती थी लाइट। ठीक है, तो इसका जवाब है डी। तीनों के तीनों फिनोमेना इन्वॉल्व होंगे रेनबो लाइक कलर्स बनाने के लिए। जो सीडी क्या होती है, सीडी होती है पुराने ज़माने में हम यूज़ करते थे, तो ये क्या है, लेज़र डिस्क टेक्नोलॉजी पे काम करती थी। बात हम सीडी की नहीं कर रहे, बात हम कर रहे हैं कि वो चमक क्यों रही है, रेनबो जैसे कलर्स क्यों दिखाई दे रहे हैं। तो रिफ्रैक्शन क्या है, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, अगर मीडियम डेंसर है तो towards the normal, otherwise away from normal मुड़ मुड़ जाएगी लाइट। ये था रिफ्रैक्शन। डिफ्रैक्शन क्या होता था, मैंने आपको बताया था, प्रिज्म में क्या है, लाइट स्प्लिट हो जाती है, राइट। और वेरियस प्रॉपर्टीज क्या है, ट्रांसमिशन में क्या है, इधर से इधर ट्रांसमिट हो जाती है इसके थ्रू। तो ये तीनों के तीनों जब फिनोमिना साथ में काम करते हैं तो हमें चमचमाती हुई वो डिस्क दिखाई देती है। सो दिस वाज इट। ये जो थे आपके इस सेट के दस सवाल थे, इंटरेस्टिंग uh, सवाल थे, कुछ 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 पुराने सवाल थे, कुछ नए सवाल थे, कुछ जो सवाल मोस्टली सवाल सारे NCERT से थे। तो हमने मोस्टली सारी चीज़ें जो है NCERT के अपने जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हम पढ़ते हैं science में वो हमने उसमें पढ़ रखे हैं। सो आई होप आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करके मज़ा आया होगा, आपकी ढेर सारी लर्निंग भी हुई होगी। So thank you so much, पढ़ते रहिए and best of luck for your preparation.